कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में आपका फिर से स्वागत है। आज हम व्यंजन च से अण का अभ्यास करेंगे। व्यंजन का पुनरावर्तन हम अलग तरीके से करेंगे। हम कहानी सुनेंगे। कहानी सुनने के समय हमको हर एक शब्द को गौर से सुनना है और हमको सोचना है कौन सा शब्द कौन से व्यंजन से शुरू होता है। ये कहानी है एक चुलबुले चूहे की। एक दिन एक चुलबुला चूहा अपने मित्र के साथ में बाजार जा रहा था। उसको जलेबी खाने का बहुत मन था। वो जब भी जलेबी खाने जा रहा था, उसने देखा उसके मित्र के पास एक छाता है और वो छाता लेके रुका है। उसने देखा कि बाहर बहुत बारिश आ रही है, इसके लिए उसने छाता पकड़ के रखा है। छ से छाता, छ से छाता और च से चूहा, ज से जलेबी। बारिश रुकने के बाद में उन्होंने देखा एक बगीचे में बच्चों की टोली बैठी है और वो झ से झाड़ के नीचे बैठी है और वो लोग पढ़ाई कर रहे हैं। वो लोग यहाँ पढ़ रहे हैं। वो लोग व्यंजन य पढ़ रहे हैं। व्यंजन य से क्या होता है? खाली। सो बच्चे क्या कर रहे थे? य से खाली पढ़ के ताली बजा रहे थे। य य य से खाली, बच्चों बजाओ ताली। और दो बच्चे ठ से ठंडा ठंडा पानी पी रहे थे और एक बच्चा ड से डबल रोटी खा रहा था। जब भी वो लोग ड से डबल रोटी खा रहे थे, अचानक से वहां से एक टट्टू गया। ट से टट्टू। जब भी वो टट्टू भाग रहा था, चूहे ने अपने सभी मित्र को बुलाया। सभी मित्रों को बोला, चलो चलो चलो, ड से डमरू, ग से गणपति देखेंगे। सभी चूहे ड से डमरू देख रहे थे। उसके बाद में उन्होंने देखा कि ग से गणपति नाच रहे हैं। फिर च से चूहे भी नाचने लगे और उन्होंने फिर रामायण की कहानी सुनी, राम सीता की कहानी सुनी, रावण की कहानी सुनी और उन्होंने अंत में प्रणाम किया। बच्चों, मुझे आशा है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। कहानी की शुरुआत में मैंने बताया था आपको हर एक शब्दों को गौर से सुनना है और वो कौन से व्यंजन से शुरू होते हैं वो ध्यान में रखना है। हमने कौन से व्यंजन का पुनरावर्तन किया? च। च से चुलबुला, च से चूहा। उसके बाद में छ, छ से छाता, ज से जलेबी, झ से झाड़, य खाली होता है। और उसके बाद में ट से टट्टू, ठ से टोली, ठ से ठंडा। उसके बाद में हमने ड से डमरू और ड से डबल रोटी देखा और हमने देखा कि रामायण में अण होता है, प्रणाम। और एक चित्र था हिरण, वो भी देखा, वो था अण का पुनरावर्तन। मुझे आशा है आपको व्यंजन च से अण का पुनरावर्तन समझ में आया होगा। धन्यवाद।